Hey guys, welcome back to HimachalGyan. तो आज हम डिस्कस करेंगे स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट, जो कि पेपर हुआ था संडे को 11 अप्रैल 2021 को, और इसका पोस्ट कोड है 866। इस पेपर को मैं डिस्कस करूंगा। इसका एच पी जी के session and India G के सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाले एग्जाम के लिए, और जिन्होंने पेपर दिया है वो अपने क्वेश्चन यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम पे आप जुड़ सकते हैं, सर्च करना आपको सिंपली हिमाचल अंडरस्कोर ज्ञान, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। सेम आपको इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं social system of Harappan was. Harappa की सामाजिक प्रणाली किस तरह की थी? तो राइट आंसर रहेगा इसमें option number A, fairly egalitarian. Next question है the word Veda means, the इसका राइट आंसर रहेगा नॉलेज। तो आपको बताना है कि, अ, गो टू वेदास, मतलब गो टू वेदास, ये स्लोगन किसने कहा था कि वेद, वेदों की तरफ जाओ, या वहाँ वेदों की तरफ रुख करो, ये किसने कहा था? ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, यहाँ पे क्वेश्चन मिसिंग है इंग्लिश में, मतलब प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स किसे कहा जाता है या फिर तीर्थराज संबंध नाम का संबंध किससे है? तो राइट आंसर रहेगा इसमें ऑप्शन नंबर बी ह्यूंगशांग। आपको बताना है ये कौन से कंट्री से है एंड किसके कार्य कार्यकाल में ये, अ, कार्यकाल में ये इंडिया आए थे, ये आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the Khilji sultans of Delhi were, Delhi के खिलजी सुल्तान, अ, क्या थे? ये थे आपके अफगानी, अफगान्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है Krishna Devaraya was the contemporary of, Krishna Devaraya सम, किसके समकालीन थे? इसका राइट आंसर रहेगा option number C Babur. Next है आपका who is generally acknowledged as the pioneer of local self, self government in modern India, जो आधुनिक भारत में किसे स्थानीय स्वशासन का प्रणेता माना गया है? तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका लॉर्ड रिपन। नेक्स्ट है who was the founder of the Servant of Indian Society, Servant of Indian Society का संस्थापक कौन था? राइट आंसर रहेगा Gopal Krishna Gokhale, option number A. Next है who among the following revolutionaries was executed by the British, अंग्रेजों के द्वारा निम्न में से किस क्रांतिकारी को फांसी पर लटकाया गया था? इनका राइट आंसर रहेगा Rajguru. Next one is Indian federalism is closer to, भारतीय संघ किसके समकक्ष है? राइट आंसर रहेगा option number C Canada. Next one is which is not a union territory, इनमें से कौन सी केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो राइट आंसर रहेगा इसमें option number D Nagaland. Nagaland ये आपकी स्टेट है। एंड आपको बताना है कि इस टाइम में प्रेजेंट में, अ, इंडिया की कितनी यूनियन टेरिटरी है। आप हो सकता है तो उनका नाम भी बताएं, आपका काफ़ी अच्छा रिवीजन हो जाएगा। और स्टेट भी यहाँ पे बता दें कि अब कितने स्टेट हैं इंडिया के, ठीक है, सॉरी स्टेट भी बता दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है द प्रिवेंटिव डिटेंशन मीन्स, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन जब होती है जब जैसे हमारी, अ, किसी भी देश को खतरा होता है कि कोई ऐसी, अ, अ, सीक्रेट इन्फॉर्मेशन लीक ना कर दे दूसरी कंट्री को, या फिर कोई ऐसी क्राइम या कुछ ऐसा घट, मतलब कुछ ऐसा ना कर दे कि जिससे हमारी देश को खतरा हो। तो उसलिए इसको प्रिवेंटिव डिटेंशन करते हैं, जो कि होती है डिटेंशन विदाउट इंटरोगेशन या डिटेंशन विदाउट ट्रायल। तो इसका option number C right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the vice president is the, uh, ex officio chairman of, uh, किसके हैं ये? तो ये आपके हैं राज्यसभा के। तो राज्यसभा के ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन हैं। Next one is, uh, which article of constitution deals with money bills. तो मनी बिल कौन से आर्टिकल से डील करता है? तो राइट, इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, uh, आर्टिकल 110। आपको ये बताना कमेंट बॉक्स में, जो मनी बिल है ना, जब वो, अ, लोकसभा से पास होता है तो वो राज्यसभा में भेजा जाता है, ठीक है। तो राज्यसभा वो कितने दिनों तक उस मनी बिल को अपने पास रख सकती है, तो ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the alternate name for the contour lines. तो इसका अल्टरनेट नेम है समोच्च रेखा, आइसो, आइसोप्से, जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है, तो ऑप्शन नंबर सी इसकी राइट आंसर रहेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, the volcanic activities are found more in, कहाँ सबसे ज़्यादा वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ होती है जिसको हॉटस्पॉट कहा जाता है वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ का, ये आपका है हवाई आइलैंड, सबसे ज़्यादा यहाँ पे वॉल्केनिक एक्टिविटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, uh, precipitation in the form of a mixture of rain and snow is called. तो जो कि आपकी, अ, वर्षा तथा हिम के मिश्रण के रूप में अवक्षेपण कहलाता है, क्या कहलाता है? ये होता है आपका sleet, option number C. Next question है black frost is found in, काले वन कहाँ पाए जाते हैं? राइट आंसर रहेगा जर्मनी में। तो आपको बताना है जर्मनी की कैपिटल क्या है और जर्मनी कौन से कंटिनेंट में पड़ता है। प्लीज़ ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप बताएँ क्योंकि इससे आपका काफ़ी अच्छा रिवीजन, नॉलेज भी बढ़ेगा। हो सकता है तो इटली की कैपिटल बताएँ, अ, साउथ अफ्रीका की कैपिटल बताएँ, वेनेजुएला की कैपिटल बताएँ, ये सारा आपका रिवीजन ही होगा, ठीक है। इसमें आपका ही फ़ायदा, मेरा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकटक is a, Loktak क्या है? ये आपकी एक लेक है और एक फ्रेश वाटर लेक है जो कि मणिपुर डिस्ट्रिक्ट में है। अ, सॉरी, इसका बताता हूँ मैं answer option number C lake है ये, ठीक है। इसके बाद है in which city Hindustan machine tool industry is located. तो ये कौन से सिटी में है ये पर्टिकुलर इंडस्ट्री? ये आपकी है बेंगलुरु, बेंगलुरु पड़ता है कर्नाटका में, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है NABARD is the name of, NABARD basically ये एक स्पेशलाइज्ड बैंक है टू हेल्प एग्रीकल्चर्स, और आपको हो सकता है तो नाबार्ड के चेयरमैन कौन है इस टाइम में, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, ये आपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। काफ़ी आपके लिए क्वेश्चन हो गया वैसे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है fiscal policy is concern with, तो ये किससे कंसर्न करती है? Public revenue and public expenditure and debt. तो ऑप्शन नंबर ए दोनों सही है, तो ऑप्शन नंबर इसमें ए एंड सी दोनों सही रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the incident of tax refers to, किससे रेफर करता है? ऑप्शन नंबर बी, जो कि who bears the burden of tax, जो कर का भार वहन करे। ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका the scientific study of birds is known as, तो इसको कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द नेचुरल इंडिकेटर इज, तो इनमें से नेचुरल इंडिकेटर कौन कौन से हैं? फिनोफ्थेलिन, लिटमस, मिथाइल ऑरेंज, ये सभी आपके नेचुरल इंडिकेटर हैं, तो ऑल ऑफ these इसमें सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है शेविंग मिरर इज, शेविंग कौन सा मिरर है? ये आपका कनकेव मिरर है, option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्टार्ट हो गए हैं हिमाचल प्रदेश से। फर्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश का, a famous tourist destination Dalhousie is located in which district of Himachal Pradesh? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये आपका पड़ता है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। खजियार लेक आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। डलहौजी का नाम लॉर्ड डलहौजी के ऊपर रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Phulej festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो ये सेलिब्रेट, सेलिब्रेट किया जाता है फेस्टिवल किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में, option number B. Next question है डुंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये आपका कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में इसको बनाया जाता है। Next one is Trilokinath temple, एक होता है त्रिलोकीनाथ फेयर और temple is located at which place in Himachal Pradesh. एक और क्वेश्चन है जो कि I think मेरे को याद नहीं आ रहा अभी, बेसिकली इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि है उदयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Chuhar valley is located in which district of Himachal Pradesh? Chuhar घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो उसका राइट आंसर रहेगा आपका मंडी डिस्ट्रिक्ट में है ये। नेक्स्ट आपका है Jakhu hill is located in which district of Himachal Pradesh? ये आपकी पड़ती है, अ, शिमला डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Vaid Surat Singh belong to which district of Himachal Pradesh? तो ये कौन सी जिले से संबंध रखते हैं? इनका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी जो कि है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kuthar Khad is tributary of which river in Himachal Pradesh? Guys इसका मुझे आंसर मालूम नहीं है, अगर किसी को इसका आंसर मालूम है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और इस पर्टिकुलर अगर कोई बताता है तो उस कमेंट को जरूर पढ़ें, इससे आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the largest area wise Lok Sabha constituency in Himachal Pradesh is, सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र क्षेत्रफल के अनुसार कौन सा है? तो उसका राइट आंसर रहेगा मंडी डिस्ट्रिक्ट। और आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीट है और राज्यसभा की कितनी सीट्स है, ठीक है, दोनों बताना आपको कितनी कितनी सीट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है smallest wild life sanctuary in Himachal Pradesh is, Himachal Pradesh का सबसे छोटा वन्य जीव अभयारण्य कौन सा है? राइट आंसर रहेगा सिल्ली, जो कि पड़ता है आपका सोलन डिस्ट्रिक्ट में। और आपको बताना है सबसे बड़ा कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the last ruler of Bilaspur princely state? Bilaspur रियासत का अंतिम शासक कौन था? ये थे आपके Anand Chand, option number A. Next question है, the capital of Bhagal princely state was at, ये थी, अ, भागल रियासत की राजधानी अर्की, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at at which place in Himachal Pradesh has a vegetable ghee plant in the private sector has been set up? Right answer रहेगा इसमें option number D, none of these. Basically ये आपका पड़ता है मंडी डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many times in a day are hands of clock pointing opposite to each other? तो इसका राइट आंसर रहेगा 22 टाइम्स। नेक्स्ट है आपका रीजनिंग का क्वेश्चन एक और, इसमें लिखा है कि if eight seven nine is equal to eight, six two five is equal to one, five eight six is equal to nine and seven eight five is equal to question mark. इसमें आपको सॉल्व करना है। सबसे पहले है eight nine nine eight seven nine, पहले इसको प्लस करो 16, ये हो गए दोनों प्लस। अब इसको ए, पहले को माइनस कर दो, कितना हो गए 8 आ गया, ठीक है। सेम आपको ये करना है, पहले लास्ट दो को आप प्लस करो 7 और पहले को माइनस कर दो 6, हो गया आपका 1। सेम इसमें करो आठ छः चौदह माइनस पाँच नौ, और सेम आपको करना है अब लास्ट में, ये अप्लाई होता है कि नहीं होता है। पहले लास्ट दो को, अ, आठ पाँच तेरह माइनस सात और कितना बचा 6, ठीक है। तो 13 में 7 के 6, तो इसका ऑप्शन नंबर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि which cyclone recently become first super cyclone storm in Arabian Sea in the last 12 year. तो सबसे ये सुपर साइक्लोन आया था अरेबियन सी में, ये है आपका साइक्लोन क्यार। अगला क्वेश्चन है, Ek Shakti 2019 was a joint counter terrorism drill between armies of India and दूसरे कंट्री का नाम क्या है, किसके साथ, किसके बीच में हुई? तो ये हुई दूसरी कंट्री फ्रांस के बीच में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Dilip Parekh who recently passed away was a former chief minister of which state? तो ये थे गुजरात के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर। एंड आज का लास्ट क्वेश्चन है guys, what is the index India's rank, ठीक है, in global health security index 2019 में? तो ये है फिफ्टी सेवन्थ, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर है। तो ये सारे मैंने क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर दिए हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन गलत है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, सही आंसर आप वहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो मिलता हूँ नेक्स्ट, नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।